Assalam o alaikum वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो आज हम अपने किचन में बनाने जा रहे हैं aloo ki katliyan ka salan। ये सालन बहुत टेस्टी बनता है और बनाना तो बहुत ही आसान है कि अगर आप इसको पहली बार में बनाएंगे ना तो बहुत परफेक्ट बनेगा। तो इसके लिए आपने क्या करना है कि मेरे साथ रहना है, साथ नहीं छोड़ना है। मिलके बनाएंगे आज हम अपने किचन में aloo ki katliyan ka salan। तो ये सालन बनाने के लिए मैंने वन फोर कप ऑयल को पैन में डाल के अच्छे से गर्म कर लिया है। जैसे ऑयल गर्म हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे चौथाई चाय का चम्मच मस्टर्ड सीड यानी कि राई दाना और आधी चाय की चम्मच साबुत ज़ीरा। दोनों चीज़ों को हम हल्का सा फ्राई कर लेते हैं एक से आधा मिनट के लिए। और जैसे ही ये चीज़ें फ्राई हो जाएंगी दोनों, हम इसमें डाल देंगे एक बड़े साइज़ का बारीक चॉप किया हुआ प्याज। प्याज ऐड करने के बाद हम प्याज़ों को भी लाइट गोल्डन कलर आने तक फ्राई होने देते हैं। बहुत ज़्यादा हमें इनको फ्राई नहीं करना है। प्याज हमारे यहाँ पे लाइट गोल्डन फ्राई हो चुके हैं, इससे ज़्यादा हम इनको फ्राई नहीं करेंगे। स्टेज पे हम इसमें डाल देंगे एक चाय का चम्मच कुटा हुआ लहसुन और अदरक। लहसुन और अदरक का पेस्ट भी आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। तो इनको हम एक मिनट के लिए फ्राई कर लेते हैं ताकि लहसुन और अदरक का कच्चापन ख़त्म हो जाए। जैसे ही एक मिनट हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे ये साबुत हरी मिर्चें चार से पाँच और इनको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इनको हमें कोई भूनना वूनना नहीं है, बस ऐसे ही मिक्स करेंगे। और इस स्टेज पे हम इसमें डाल देंगे ये aloo ki katliyan। मैंने एक पाव यानी कि टू फिफ्टी ग्राम आलू लिए थे, जिसके मैंने बड़े बड़े से कतले जो है गोल गोल से काट लिए हैं। इनको मैंने बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखा है, ना ही बहुत ज़्यादा पतला रखा है, बस दरमियाना साइज़ के मैंने इसको काटा है ताकि ये अच्छे से गल जाएं, जल्दी गल जाएं, ज़्यादा टाइम ना लें। तो इनको हम क्या करेंगे, अच्छे से भूनेंगे आलूओं को चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे, ताकि अच्छे से ये फ्राई हो जाएं। जब ये आलू फ्राई करके बनते हैं ना तो ये ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो इन्हें हम चार से पाँच मिनट के लिए फ्राई होने देते हैं। चार से पाँच मिनट हो चुके हैं यहाँ पे आलू को फ्राई होते हुए। तो इस स्टेज पे हम इसमें डाल देंगे एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ टमाटर। टमाटर ऐड करने के बाद हम टमाटर को भी अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छा, आप यहाँ पे टमाटर का पेस्ट इसके अंदर ऐड कर सकते हैं, टमाटर की प्यूरी ऐड कर सकते हैं। टमाटर ऐड करके मिक्स कर लिया तो मसाले ऐड करेंगे। मसालों में इसमें चला जाएगा आधी चाय की चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, चौथाई चाय का चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चाय की चम्मच हम इसमें डालेंगे गरम मसाला, आधी चाय की चम्मच धनिया पाउडर। तो यहाँ पे आप मसालों को अकॉर्डिंग टू टेस्ट कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आधी चाय की चम्मच या अकॉर्डिंग टू टेस्ट हम इसमें नमक डालेंगे। तो मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर लें। अब मसालों के साथ हम आलू को अच्छे से एक से दो मिनट के लिए भूनेंगे ताकि मसाले हमारे अच्छे से भुन जाएं। पानी डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आलू का मॉइस्चर जो है वो अच्छे से है अब इसके अंदर, तो इतने में मसाले हमारे भुन जाएंगे। तो यहाँ पे तकरीबन इसको दो मिनट हो चुके हैं भूनते हुए, अच्छे से हमारे आलू जो है मसाले के साथ भुन गए हैं। तो इसको आलूओं को गलाने के लिए और हल्की सी ग्रेवी मसाला बनाने के लिए हम इसमें वन फोर कप के करीब पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हम, हम इसको कवर करके पकने के लिए रख देते हैं मीडियम टू लो फ्लेम पे। मीडियम टू लो फ्लेम पे तकरीबन इसको पाँच से सात मिनट लगेंगे और इतने टाइम में ये अच्छे से गल जाएगा।
तो यहाँ पे सात मिनट हो चुके हैं इसको पकते हुए और आलू हमारे बहुत अच्छे से गल गए। अच्छा, मैंने दरमियान में एक दफ़ा चम्मच चला के चेक कर लिया था कहीं पैंदे में ना लग जाए, तो आप भी चेक कर लीजिएगा। तो यहाँ पे हमारा मज़ेदार सा आलू की कतलियों का सालन जो है वो बिल्कुल रेडी हो गया है। तो दो से तीन मिनट हम इसी तरह खुला छोड़ के इसको पकाएंगे और लास्ट में हम इसके अंदर एक ख़ास इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे। दो मिनट हो चुके हैं यहाँ पे आलू की कतलियों के सालन को पकते हुए मीडियम टू हाई फ्लेम पे। तो इस स्टेज पे हम इसके अंदर ऐड कर देंगे कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से इसकी खुशबू जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, इसका फ्लेवर इन्हेंस होगा। तो आपने मस्ट इसके अंदर लास्ट में कसूरी मेथी ऐड करनी है। कसूरी मेथी ऐड करके हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ पे हमारा आलू की कतलियों का सालन जो है वो बिल्कुल रेडी हो गया है और बहुत ही मसालेदार, बहुत ही खुशबूदार बना है। तो इस फ्लेम को हम ऑफ़ करेंगे और इसको हम प्लेट में निकालते हैं। उसके बाद मैं आपको इसकी फ़ाइनल लुक दिखाती हूँ कि ये फ़ाइनल में कैसे दिखते हैं। तो तैयार है मज़ेदार सी आलू की कतलियों का सिंपल सा सालन। बहुत टेस्टी बना है, बहुत ही खुशबूदार बना है। इसकी तो खुशबू ही बिल्कुल अलग होती है। तो आप इसको घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको और आपके घर वालों को बहुत पसंद आएगा। I hope आप लोगों ने आज की रेसिपी को एंजॉय किया होगा। थोड़ा सा भी एंजॉय किया तो फटाफट से लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को subscribe करें। मिलते हैं नेक्स्ट ऐसी ही रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।